हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बोडमास से संबंधित जितने भी कंसेप्ट है उन सभी कंसेप्ट को यहाँ पे सीखेंगे और बोडमास का जो रूल है इस पे जो क्वेश्चन बनता है इस क्वेश्चन को किस प्रकार से हल किया जाता है उन सभी कंसेप्ट को यहाँ पे हम क्लियर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने लिखा है बोडमास। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो बी है, बी का अर्थ होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट का अर्थ होता है कोष्टक। फ्रेंड्स कोष्टक के अंतर्गत जो आता है आपके चार प्रकार के कोष्टक आते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से यदि लाइन खींचा होता है तो इससे हम कहते हैं रेखा कोष्टक। ठीक है फ्रेंड्स, फिर इसके बाद आपका आता है छोटा कोष्टक। देखिए फ्रेंड्स जब इस प्रकार से बना होगा तो इसे हम क्या बोलते हैं, छोटा कोष्टक। इसके बाद एक कोष्टक आता है इस प्रकार से बना होता है, देखे होंगे सवाल में, तो इसे हम मझला कोष्टक बोलते हैं। इसके बाद एक कोष्टक और आता है इस प्रकार से बना होता है, देखे होंगे क्वेश्चन में, तो इसे बोलते हैं हम बड़ा कोष्टक। तो फ्रेंड्स देखिए जिस क्रम में बना है इसी क्रम में इसको हल किया जाता है। देखिए पहले नंबर पे जब भी सवाल मिलेगा तो पहले नंबर पे आप रेखा कोष्टक हल करेंगे। दूसरे नंबर पे क्या होता है फ्रेंड्स, आप छोटा कोष्टक हल करेंगे। तीसरे नंबर पे क्या होता है फ्रेंड्स, आप मझला कोष्टक को हल करेंगे। और चौथे नंबर पे फ्रेंड्स जो लास्ट में आपका आता है बड़ा कोष्टक, इस कोष्टक को हल किया जाता है। तो फ्रेंड्स बी का अर्थ होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर चार प्रकार के कोष्टक आते हैं, रेखा कोष्टक, छोटा कोष्टक, मझला कोष्टक और बड़ा कोष्टक। तो इसको आप याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब अगला स्टेप आता है ओ। ओ का मतलब यहाँ पे होता है ऑफ, ऑफ का मतलब होता है का, ठीक है, हिंदी में उसे बोलते हैं का। अगला स्टेप आता है डी। डी का अर्थ यहाँ पे होता है division, division का मतलब होता है भाग। देखिए फ्रेंड्स ये आप भाग का चिन्ह देखे होंगे, इस प्रकार से होता है भाग का चिन्ह, तो ये आपका भाग होता है। अगला स्टेप इसमें लिखा है यम। यम का मतलब होता है multiplication, multiplication का अर्थ होता है गुणा। गुणा का देखिए चिन्ह इस प्रकार होता है फ्रेंड्स, गुणा का आप चिन्ह देखे होंगे, ठीक है, देखिए भाग है। अगला स्टेप लिखा अ ना, ठीक है, इसका अर्थ होता है addition, addition का अर्थ होता है जोड़, जोड़ का सिंबल ये होता है, ठीक है। अगला आता है सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन का अर्थ होता है घटाना, तो देखिए फ्रेंड्स घटाना का चिन्ह ये होता है। चलिए फ्रेंड्स ये तो था आपका बोडमास में जो बी का अर्थ, ओ का अर्थ, डी का अर्थ, यम का अर्थ, ए का और यस का अर्थ क्या होता है, ये सभी रूल हैं और इसी रूल पे इसको हल करते हैं। देखिए जिस प्रकार से लिखा है इसे स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से हल करते हैं। इस पे जब हम क्वेश्चन लगाएंगे फ्रेंड्स तो आपका जो कंसेप्ट होता है पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए इस पे एग्जाम्पल हल करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स आपके सामने एग्जाम्पल है कि अट्ठारह भागे तीन मझले कोष्टक चार माइनस दो छोटे कोष्टक पाँच धन तीन गुणे दो पे रेखा कोष्टक छोटा कोष्टक मझला कोष्टक और बड़ा कोष्टक। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बोडमास का रूल समझाएं कि किसको किस प्रकार से हल करना है। सबसे पहले आपको रेखा कोष्टक, फिर उसके बाद छोटा कोष्टक, फिर मझला, फिर बड़ा कोष्टक, फिर भाग को हल करना है, गुणा, धन और ऋण, इस प्रकार से हल करना है। उसी क्रम में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे लिखे भी हैं। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको किसको हल करना है, आपको सबसे पहले रेखा कोष्टक। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है रेखा कोष्टक, सबसे पहले इसको हल करना है। इसके अलावा जितना भी यहाँ पे संख्या बच रहा है सेम टू सेम इसी प्रकार उतारना है। चलिए उतारते हैं। देखिए यहाँ पे लिखिए अट्ठारह भागे तीन मझला कोष्टक, चार माइनस दो, ये आपका हो गया छोटा कोष्टक, पाँच और यहाँ पे धन है। देखिए आपका फ्रेंड्स ये रेखा कोष्टक में तीन गुणे दो है, तो तीन का दो में करेंगे तीन दूना के छः हो जाएगा, ठीक है। ये मझला कोष्टक हो गया, ये बड़ा कोष्टक, आपका रेखा कोष्टक हल हो गया। अब दूसरे पे हल पे क्या करना है फ्रेंड्स, छोटे कोष्टक को हल करना है। देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर ये छोटा कोष्टक है, इसको हल कीजिए। चलिए इसके अलावा छोटा कोष्टक के अलावा जितनी भी अंक यहाँ पे बच रहा है और कोष्टक बच रहा है इसको इसी प्रकार उतारिए। चलिए यहाँ पे उतार लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है अट्ठारह भागे आपका मझला कोष्टक चार माइनस दो। देखिए फ्रेंड्स इसको हल कीजिए, छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह होगा। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब कोष्टक के बाहर किसी प्रकार का चिन्ह नहीं होता है तो वहाँ पे हमेशा गुणा का चिन्ह लेते हैं, इसको आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या लेना है आपको, गुणा का चिन्ह, और छः पाँच कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, ग्यारह होगा, ग्यारह ले लीजिए। और यहाँ पे आप मझला कोष्टक बना लीजिए, इसलिए कि आपका छोटा कोष्टक हल हो गया। अगले स्टेप क्या करना है फ्रेंड्स, आपको मझले कोष्टक को हल करना है। चलिए इसके अलावा जितना भी पद बच रहा है उसको उतार लीजिए। चलिए यहाँ पे उतारते हैं। देखिए अट्ठारह, सॉरी दोस्तों यहाँ पे तीन था, यहाँ पे तीन भी लिख लीजिए, अट्ठारह भागे तीन, ये आपका मझला कोष्टक। देखिए फ्रेंड्स आपको बताएं क्रम से, यदि आपके मतलब प्रश्न में एक ही साथ जोड़ घटाना गुणा भाग हो एक ही कोष्टक में, तो सबसे पहले भाग को हल करते हैं, उसके बाद गुणा, उसके बाद जोड़, उसके बाद घटाना। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स भाग तो दिया नहीं, दूसरे नंबर पर क्या हल करना है आप गुणा को, यहाँ पे आप गुणे वाले पद को यानी कि इसको हल करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे चार उतार लीजिए, माइनस चिन्ह माइनस का, ग्यारह का दो में गुणा करेंगे, ग्यारह दूना के बाईस होगा। आप मझला कोष्टक बना लीजिए और बड़ा कोष्टक, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, अट्ठारह लिखेंगे भागे तीन लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स इसको हल कीजिए। अब बताइए कि बाईस में से चार घटाएंगे तो आपको कितना बचेगा, बाईस में से चार घटाएंगे तो अट्ठारह बचेगा, ठीक है। लेकिन आप बाईस में से चार घटा रहे हैं, बाईस के सामने चिन्ह माइनस का है तो इसके साथ माइनस रखेंगे। और देखिए फ्रेंड्स अभी समझाएं आपको, जब कोष्टक के बाहर किसी चीज़ का चिन्ह नहीं होता तो यहाँ किस चीज़ का चिन्ह लेंगे, गुणा का। और यहाँ माइनस अट्ठारह बच रहा है तो माइनस अट्ठारह ले लीजिए। अब ये मझला कोष्टक आपका हल हो गया, बड़ा कोष्टक बना लीजिए।
अब लिखिए, देखिए यहाँ पे अब देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले बताएं, देखिए आपका सिर्फ ब-, बड़ा कोष्टक बच रहा है। अब बड़ा कोष्टक हल करना है तो इसमें सबसे पहले भाग को हल किया जाता है, फिर इसके बाद गुणा, इसके बाद जोड़, इसके बाद घटाना। तो यहाँ पे आपको क्या हल करना है, सबसे भाग को हल करना है। तो यहाँ भाग क्या है, यहाँ पे देखिए भाग वाला पद ये है, यानी कि तीन का भाग अट्ठारह में देंगे कितना होगा, तीन छः अट्ठारह गुणे माइनस अट्ठारह, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स दूसरे नंबर पे गुणा, और सिर्फ इसमें गुणा वाला पद बच रहा है, गुणा गुणा ही हल करना है, यानी कि अट्ठारह के गुणा छः में करना है। तो छः के गुणा अट्ठारह में कीजिए या अट्ठारह गुणा छः में कीजिए, कर लीजिए छः अड़तालीस, ठीक है, छः के हम छः छः तीन छः चार दस, ठीक है। और माइनस का प्लस में गुणा करेंगे फ्रेंड्स माइनस होगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स ये माइनस एक सौ आठ आ रहा है, यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप बड़ा कोष्टक, मझला कोष्टक और जब रेखा कोष्टक और छोटा कोष्टक एक ही में दिया हो तो किस प्रकार से हल करेंगे, सिंपल तरीका से इसी प्रकार हल किया।